नमस्कार दोस्तों, मैं नवीन राय आप सभी का स्वागत करता हूं knowledge sathi डॉट कॉम में। आज का टॉपिक है इंटरनेशनल Patient Safety Goal यानी आईपीएसजी गोल नंबर चार, जो है एंश्योर सेफ सर्जरी। पेशेंट की सर्जिकल साइट पर मार्किंग होना बेहद जरूरी है। डब्ल्यू एच ओ द्वारा निर्देशित सर्जिकल सेफ्टी checklist का अध्ययन करना बहुत जरूरी है। हॉस्पिटल की सर्जरी टीम को यूनिवर्सल प्रोटोकॉल के बारे में पता होना चाहिए। सर्जिकल सेफ्टी checklist में तीन महत्वपूर्ण पॉइंट्स होते हैं, साइन इन, Time out और sign out. Sign in. Sign in process में मरीज को ऑपरेशन थिएटर में ले जाने से पहले रिकवरी रूम में रखा जाता है। वहां पर एक बार फिर सुनिश्चित किया जाता है मरीज का नाम, उसकी यूएचआईडी, मरीज पर होने वाला प्रोसीजर और साइड व site marking. ध्यान दिया जाता है कि मरीज के शरीर पर कोई ऑर्नामेंट्स या कॉस्मेटिक तो नहीं है। Time out. इस process में मरीज को रिकवरी रूम से ओटी में शिफ्ट किया जाता है। वहां पर एक बार फिर सुनिश्चित किया जाता है मरीज का नाम, यूएचआईडी, प्रोसीजर, साइड एवं site marking, antibiotics given, blood availability, sterile equipment availability, radiology images OT view box में लगा दिए गए हैं या नहीं। Sign out. इस process में ओटी नर्स सर्जरी टीम से पेशेंट पर होने वाले प्रोसीजर को कंफर्म करती है। Name and number of instrument used की गिनती की जाती है, जैसे स्पंज, निडल एटसेट्रा। पेशेंट की स्पेसिमेन लेबलिंग को पेशेंट के नाम और यूएचआईडी से कंफर्म किया जाता है और यदि कोई ओटी इंस्ट्रूमेंट टूट जाता है तो ऑपरेशन के बाद उसकी तुरंत जानकारी दी जाती है। एनेस्थेटिस्ट, सर्जन और नर्स मिलकर पेशेंट की सही से जांच करते हैं और पोस्ट ऑपरेटिव ऑर्डर को उसकी फाइल पर सुनिश्चित करते हैं। पेशेंट के संबंधियों को पेशेंट की स्थिति, सर्जरी और सैंपल भेजे जाने की सही जानकारी देनी चाहिए। हिस्टोपैथोलॉजी फॉर्म को सही से भरना चाहिए। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा? अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए। वीडियो में दी गई इंफॉर्मेशन अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। ऐसी और वीडियोस पाने के लिए Knowledge Sathi चैनल को सब्सक्राइब करें व बेल आइकन बजाना ना भूलें। अगर फिर भी आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बताना ना भूलें। धन्यवाद।